इस न्यूस के स्पॉंसर है डॉक्टर असुदिल्ला खान, इंग्लिश हाई स्कूल एंड जुनियर कॉलेज सुलापुर भारत्चुडो न्याय यात्रा में मनिपूर से हम महराश्टा गए और रास्ते में हजारों युवाओं ने कंप्लेंड की थी की हिंदुस्तान में नॉन स्टॉप पेपर लीक होते हैं और आज आप सब को मालुम है की नीट पेपर एंड यूजीसी एनीटी के जो पेपर्स हैं वो लीक होए हैं और एक कैंसल भी हुआ है कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी ने युकरेन की लड़वाई रोक दी थी अंतब एक ओर्डर देके जो रूस और युकरेन के बीच में लड़ाई चल रही थी उसको रोक दिया था ब्रेक लगा दी थी इसरेल और गाजा के बीच में जो लड़ाई चल रही थी उसको भी नरेंद्र मोदी जी ने रोक दिया था मगर किसी ना किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं उसको नरेंद्र मोदी रोक नहीं पा रहे हैं या रोकना नहीं चाहते हैं नुकसान स्टूड़न्स का होता है जो हिंदुस्तान के स्टूड़न्स हैं मैं जानता हूँ कि आप इन एक्जैम्स के लिए महीनों सालों काम करते हो यह आपका फ्यूचर है और आपके फ्यूचर से खिलवार किया जा रहा है मध्यप्रदेश में व्यापम हुआ और अब उस व्यापम को नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है मैं इंस्टिटूशनल कैप्चर की बात करता हूं मीडिया की बात करी अलग लग हिंदुस्तान के जो संस्ता है उनकी बात की यही एजुकेशन इंस्टिटूशन में हो रहा है पेपर लीग का कारण है कि सारे के सारे वाइस चांसलर्स एजुकेशन सिस्टम को बीजेपी के लोगों ने उनकी पैरंट ओर्गनाइजेशन ने कैप्चर कर रखा है जब तक यह कैप्चर रिवर्स नहीं किया जाएगा तब तक पेपर लीग चलता जाएगा इस कैप्चर को फसिलिटेट नरेंदर मोधी जी ने किया है और यह एक एंटी नैशनल एक्टिविटी है क्योंकि यह देश का भविश्य है और इससे हिंदुस्तान के यवाव को स्ट्यूडन्स को जबरदस चोट पड़ती है इंक्वाइरी चल रही है एक को आपने कैंसल कर दिया है अब पता नहीं दूसरे को कैंसल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा पट कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्मेदार है और उनको एक गम पकड़ा जाना चाहिए और उन पे आक्शन लिया जाना चाहिए आपके कोई सवाल हो साथियों मैं बुजारिश करूंगा सवाल आपके इसी विशे पर कहाई। ऑ आग凤ै कि जुलlike कोई झाला के लिए याट उलाएट फ़लाएट इसके डोंगरी तून गभा शोंगरी एल्वाटेट कोई अमेसा टेजसे फेल्टा इंधि पियर शुल 2 प। युल 2 भाराएट प। इस्याट तूट्स कि फटिए पीजाटिय। करे कि पड्या डीड थो नाक डीएम शबद टोड़ाट्च इड मेरपीघ इंगे व्यूरा एप्टा बज आपाम इ सever intuitively this idea to the rest of the country this is extremely damaging to students and it's happening because all our institutions have been captured our vice chancellors are placed not based on merit but because they belong to a particular organization and this organization and the bjp have penetrated our education system and destroyed it what was done by mr narendra modi to the economy with demonetization has now been done to the education system youngsters i want you to know that the reason this is happening and the reason you're suffering is because an independent objective education system has been demolished and it has been replaced by an education system that is captured by the bjp captured by their parent organization and until this capture is released you're going to suffer you're going to see cancellations of your exams you're going to see paper leaks again and again and again one paper has been cancelled we don't know what is going to happen to neat but whatever happens it should not be done in a arbitrary fashion the rules that apply to one paper should apply to another paper and it is very important that the people who are guilty here are brought to book and they are punished thank you sars fromwar sars sin Satka some career to get out of the field so can you see the 되지-tolg पर लोग्साभा में इसविशयकों को उठाएंगे और आप याम आँ करेंगे की प्रधानमंत्री मोधी खुद सदन में आकर जवाब दे इस विशे पर क्योंकि ये च्छातरों के भविश्य से जोड़ा विशे है हाँ बिलकुल सिंपल सिंपल क्वेस्टिन हाँ उठाएंगे पार्लिमन्ट हाउस पर उठाएंगे सवाल यह है कि जो एड्यूकेशन सिस्टम इस वक्त है और जिस तरीके से जो पेपर लीक हुए जिसका आरोप भी आपने लिगाया और जो सामने भी आया है रद भी हुआ है कल परिश्या लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि बदलाव क्या होने चाहिए वो बदलाव जो इसस देखिए दो तीन चीजें हैं सबसे पहले जो शिक्षा का सिस्टम है उसको एक संगठन ने कैप्चर कर रखा है अपने लोगों को हर पोस्ट पे यही डालते हैं वाइस चांसलर की लिस्ट निकालीजिए पता लग जाएगा तो इसको रिवर्स करना होगा दूसरी बात मैन और स्ट्रिक्ट कारवाई होनी चाहिए मगर हमने ये भी कहा था कि पेपर लिग होने से पहले जो सिस्टम है जो यूनिवर्सिती के एक्जैम के रूल्स हैं इनको फिर से एसेश करना पड़ेगा इनको स्टडी करकर रीडिज़ाइन करना पड़ेगा यह दोनों काम हमने अपने मैनिफेस्टों में साफ लिखे हैं और विपक्ष दबाव डाल कर यह दो काम सरकार से करवाने की कोशिश करेगा यह दो करने की आप यह दो आप आप सब्सक्राइब आप यह दो आप आप इवा त्यूंट शेख देटीन शिक्षी देडिल अभाने ईवरेश्ट प्राइब शिक्राइव देटाशने अचिट प्रेशने अच्छा पलतों गार जश्टाष एग्षार वरे तक अच्छाशा सी See, there is a, there is a huge pressure on our students and the pressure comes from a number of directions. The first direction is the large-scale unemployment that is there in the country. Everybody understands it. Everybody knows it. And one of the reasons the government suffered in this election was that all youngsters believe that Mr. Modi is incapable of solving the employment problem. So that's the first thing. Second thing is there's huge pressure because of this. And there are very few avenues for students in all areas. Right. So you've cut off the job avenue. Now you're cutting off. The exam avenue, you're saying, you know, you can take an exam, you can study, you can work as hard as you want. On the last date, we're going to tell you that the exam is canceled. So, you know, that avenue is also shut. You've shut avenues like Agni Veer. You've shut avenues like the public sector. So the youth of India have nowhere to go. So it doesn't matter whether you're an IIT graduate, IIT student or you're trying to join the army. The youngsters in India simply have no way through. And it's not just a educational crisis. It's a crisis in pretty much every sphere that we are facing. Now, before the elections, it was very clear that there was massive control of the media, massive control of the other institutions. So people are quiet. Now people are very clear that we're sitting on a disaster. And we've got a government that is crippled, cannot do the job. It's literally walking around on one leg. Right. So, yes, it's a crisis. It's a profound national crisis. It's an economic crisis. It's an educational crisis. It's an institutional crisis. Right. So, but I don't see any response. I don't even see the capability of a response. Right. So, I don't see. Yeah, I don't know. You're going to be kidding me. Yeah, I don't see. One second. भिहार का भिया, हमने कहा है. की, Inquiry होनी चाहिए. और जो भी. जिन्होंने भी पीपर पेपर लीक कराए है, उनके खिलाफ कारवाई होनी चाहिए. राहुल जी चुकि यह मामला नेशनल लेबल पे भी एक्जाम्स में हो रहा है स्टेट लेबल में एक्जाम्स में कई जगे इस तरह के पेपर लिक की घटा होती है और करोड़ों छात्रों का जीवन अधर में लटक जाता है आपको लगता है कि एक सक्त कानून बनाने की जरू लोगों को वाइस चांसलर बनाएंगे इनकेपबल लोगों को वाइस चांसलर बनाएंगे एक्जाम्स के जो स्ट्रक्चर्श हैं एक्जाम्स लेने के स्ट्रक्चर्श हैं उनमें आप आइडियोलोजिकल लोगों को डालेंगे तो यह काम होगा यह इसका सबसे बड़ा कार बीजेपी and its parent organization ने जो capture किया है यह है और अगर आप culprit ढूनना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ जिन लोगों ने हिंदुस्तान के institutions को destroy किया है जो पहले objective हुआ करते थे, impartial हुआ करते थे, वो आज impartial नहीं है, objective नहीं है, ideological बना दिये गये हैं और media को लोगों को इन institutions में बठा दिया गया है इसका main कारण यह है और इसका आप epicenter देखिए, पूरा देश जानता है यह वाओ, आप सब जानते हो कि इसका पहले epicenter मध्यप्रदेश हुआ करता था, वहाँ पे 40-50 लोगों की हत्या हुई थे, यह तब शुरू हुआ था, आप जानते हो कि गुजरात में, उत्तर प्रदे में और मध्यप्रदेश में इन चीजों का epicenter है, और आप यह भी जानते हो कि BJP के लोग कहते हैं कि हमारी laboratory मध्यप्रदेश और गुजरात है, तो laboratory से यह काम शुरू हुआ है, और अब यह काम देश में फैल रहा है और आपका इससे नुकसान हो रहा है, जब तक यह reverse नहीं चीने जाएंगे, और effective, honest, impartial लोगों के हाथ में नहीं जाएंगे, तब तक यह होता रहेगा, और मैं आपको बता रहा हूँ, जब तक BJP रहेगी, यह बढ़ता जाएगा. Sir, NTA के अंदर सारे exams आने लगए है, NEETB, NETB, और even college admissions भी उसी पर हो रहे है, तो आपको लगए है, ट्रांस्परेंसी कहीं न कहीं वहीं खतम हो जारी, क्योंकि वह एक agency जो है, वही सारा conduct करा रही है, तो आपने पार्लेमेंट में इस मुद्दे को ठाने को सुचा है कि NTA को हिंदुस्तान में बहुत सारे honest लोग हैं, बहुत सारे objective लोग हैं, अगर objective लोगों को honest लोगों को आप ये काम दोगे, paper leak नहीं होगा, अगर आप mediocre लोगों को राजनेतिक बेसिस पे, ideological बेसिस पे चुन के करोगे, तो ये कम होगा, और ये मैं कह रहा हूं, दोराता जा रहा हूं, कि हर हिंदुस्तान की हर संस्ता को capture कर रखा है, legal system को, bureaucracy को, intelligence agencies को, investigative agencies को, education system को. आपने इमांगे रखी सरकार से, आपने इमांगे रखी हैं सरकार से, लेकिन सरकार के पक्ष पहले ही सामने आगया है, NTA को, जो NTA है, agency, उसको clean sheet एक तरीके से HRD मिनिस्टर ने पहले ही दे दी है, तो सरकार का तो कहिना कहीं पक्ष साब दिखाई देता है, आगे आप इन बातों में है ही नहीं, वो clean sheet दें, उसका कोई मतलब ही नहीं है, उनकी zero credibility है, सब लोग जानते हैं कि epicenter, Madhya Pradesh, Gujarat and Uttar Pradesh, सबसे ज़्यादा, मेरी यात्राओं में सबसे ज़्यादा paper leak की बाद यहीं आई थी, Uttar Pradesh में आई थी, Madhya Pradesh में आई थी. Raulji, NTA has conducted one test and which has been cancelled, the other is under doubt, you know, and the court is looking into it, would you say that the agency like NTA is incapable of conducting such examinations because two main examinations and you want it to be disbanded or something? No, I would say that if you let people who know how to run these things and you promote people based on merit, there are multiple ways in which you can do exam successfully. If on the other hand, you are constantly posting people who are mediocre, who do not have the skills to do these jobs and you are posting them simply because they come from your same ideology, no system is going to work. You can do, you can change whatever system you want, if the man, if the people who are being put into that system are mediocre and being put in for the wrong reasons, it is never going to work. Sir, last question. Sir, specifically on NEET examination, there is of course investigation that is going on but the scheduled counselling session is not been delayed, it is going to happen as per schedule. So, do you think that this is a mere eyewash when it comes to the investigation, saying that investigation is going on but then they are not delaying the session? Look, you can, they can eyewash whatever they want, but they are going to get such pressure from the opposition that they're going to think twice about whatever they're doing because we are not going to allow this type of activity to be done as far as our students are concerned. Our students sit there, they work, they spend months, they dream about these exams for years, they spend huge amount of money, so the opposition is simply not going to allow any of this eyewash that is taking place. We will make sure that we put so much pressure on them, that this issue is resolved. Okay, General. Last question. Sir, General. So, R.O.P. So, R.O.P. R.O.P. has been a great deal with this. लिख वा, मंत्री कह रहे हैं नहीं वा, इस पर आप क्या सोचते हैं, no confidence motion, परलिमें पर लाले की कोशिश रहे हैं? Silence is because, sorry, silence is because Prime Minister is crippled. Right now Prime Minister's main agenda is the speaker. So he's not bothered about NEET, he's not bothered about all these things, he's bothered about कि भाया मेरी सरकार निकल जाए यहां से और मेरा speaker बन जाए. Right, that is where he is right now, that's where his mind is. Right, so essentially the main thing is that we have a government now right, and a Prime Minister now who will find it very difficult to function. The Prime Minister, if I might say so, is psychologically broken. He has collapsed, psychologically collapsed and he will struggle knowing his personality, he will struggle to run a government like this. Because his entire sense of running a government, the idea of running a government, Mr. Modi's idea is to generate fear in people, to frighten people, to make people not speak. You're aware of that. Now what has happened is people are not scared of him. And you saw the other day, I think somebody in Bharatanasi itself threw a chappal on his car. Right, so it's very clear the basic concept of Modi has been destroyed in this election. If we were faced with a if right now you had a Vajpayeeji or a Manmohan Singhji, they might be able to survive what they are faced with. because there is humility, there is conciliation, there is respect. But Narendra Modi does not believe in any of these things. Narendra Modi believes my way or the highway. And now suddenly he's found that earlier there were Congress people who were not scared of him. Now nobody in the country is scared of him. Right, so psychologically it's almost a fatal blow for the Prime Minister. And he's going to really struggle. And of course now we have a stronger opposition. So it's going to be interesting and quite a lot of fun. Thank you. Welcome to Dr. Asadullah Khan English Miriam School and Junior College where we are building and we are building and we are building the school of children's children's play park. The 10th century of Vishal campus with this school is the biggest school of Solapur which is the biggest school of children's play park. Here is a natural football ground, volleyball court, basketball court and children's play park. Qualified teachers with digital classrooms and children's children's play park. There are children's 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 all-round development for indoor sports arena which is the indoor sports arena and carom board like games are. Rifle shooting and archery and facilities are ready to be ready. The children's children's and the children's and the children's and the children's and the kids' and karate sessions are going to be ready. Years there are more than 100 activities that are in the community helpers day, the azan and the competition competition, vegetable market day, the wuzhu day, the sala day, the maths quiz, annual sports day and the food festival जैसे कार्यकरम शामिल है बस फसेलिटीज शेहर के हर कोने से अविलिबल है अपने बच्चे की ओवर ओल डिवलप्मेंट और बहतर फ्यूचर के लिए आज ही एन्रोल कीजिए डॉक्टर सदूला खान इंगलिश मिडियम स्कूल एंजुनियर कॉलिज में